हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक अट्ठानवे पैसे का, ठीक है, 98 पैसे का एक अच्छा स्टॉक्स आपके सामने लेके आया हूँ और शायद ये स्टॉक्स आपको अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर दिला सकता है। ठीक है, तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है और जितना हो सके सीखना है। ठीक है, we are not SEBI registered, तो हम नहीं बता सकते कि यहाँ पर खरीदना है या बेचना है, बट अच्छे स्टॉक्स हम प्रेजेंट करके आपको बता सकते हैं कि यहाँ पर इस तरीके से फाइनेंशियल्स है, इस तरीके से है। बाकी आपकी हेड आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से यहाँ पर पूछ सकते हैं। कंपनी क्या करती है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, चार्ट क्या कह रहे हैं, वो सब चीज से related बातें करूंगा, बताऊंगा। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग और सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, यहाँ पर बहुत सारी वीडियोस बनाई जाती है, जाके देखिए, फायदा होता हुआ नजर आएगा। एज वेल एज यहाँ पर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो से सीखेंगे ही। और हमारे कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए, कांटेक्ट करिए। जहां पर बेसिक्स टू एडवांस जो कि कोर्स यहाँ पर मार्केट में 1.5 लाख से 2 लाख रुपए दिया जाता है और कुछ नहीं सिखाया जाता, उससे बेहतरीन तरीके से आपको सिखाया जाएगा केवल 17,500 की फीस पे। 3 मंथ्स की हैंड होल्डिंग प्रैक्टिकल यहाँ पर आपको करा के दिखाया जाएगा कि किस तरीके से स्टॉक्स भागते हैं, बताया जाएगा कब खरीदना है कब बेचना है। Basics to and technical research fundamental सब A to Z stock market का कोर्स है। इसे करने के बाद लाइफ चेंज होती हुई नजर आएगी। इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करोगे तो हमारा एक WhatsApp group है, 1200 रुपए पर मंथ पे करने पर इन नंबरों आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। 10% अप, 20% अप, इस तरीके से आपके शेयर भागते हुए नजर आएंगे और आप आ, उन स्टॉक्स में पोजीशन बना सकते हैं, बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करके। ठीक है, यहाँ पर भी रिकमेंडेशन नहीं है, बट अच्छे स्टॉक्स आपके लिए परोस दिए जाते हैं, आपके लिए मेहनत हम यहाँ पर करते हुए नजर आते हैं और इन्हीं स्टॉक्स में से हम भी पोजीशन बनाते हैं, याद रखिए। और अगर आप हमारी प्रीमियम मेंबरशिप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो इन नंबरों पर कॉन्टैक्ट करें। पोर्टफोलियो यहाँ पर थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए, 2 लाख से ऊपर, ओके, और फिर उसके साथ हम यहाँ पर मिलके काम कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, लाइक COMMENT SHARE कर दीजिएगा। तो यहाँ पर Visagar Financial Limited की बात करें तो सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये माइक्रो कैप कंपनी है, 57 करोड़ रुपए की कंपनी है। तो यहाँ पर ऑपरेटर भी होंगे, ठीक है, यहाँ पर शेयर भागेंगे भी और यहाँ पर शेयर आपके अगर पैसे बनेंगे भी तो पैसे डिस्ट्रॉय भी हो सकते हैं। ठीक है, इस चीज को अपने दिमाग में रखिएगा, रिस्क को दिमाग में रखिएगा। यहाँ पर देखिए कभी 6 पैसे का स्टॉक हुआ करता था, ठीक है, इसके बाद आप देखोगे तो शेयर 10-11 रुपए गया। तो यहाँ पर आप देखिए 6 पैसे से 11%, तो यहाँ पर कितने पैसे बने। इसके बाद गिरा कंसोलिडेशन और शेयर यहाँ पर अभी 98 और 97 पैसे यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या करती है कंपनी, यहाँ पर देखिए 1994 में we, Visagar Financial Service यहाँ पर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी है। ओके, इन्वेस्टमेंट और फाइनेंशियल एक्टिविटीज में कंपनी काम करती है, जैसे कि ब्रोकिंग कंपनी करती है, सेम एज it is यहाँ पर पोर्टफोलियो को हैंडल करना वो सब काम करती है। बिजनेस ऑनरशिप की बात करें तो यहाँ पर देखिए इन्वेस्टिंग इन सिक्योरिटी और लिस्टेड एंड अनलिस्टेड कंपनीज में, मतलब ये कंपनी स्टॉक मार्केट में प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों मार्केट में काम करती है। ओके, एजुकेशनल रियल एस्टेट इस तरीके की कंपनी में यहाँ पर ये अपना इन्वेस्टमेंट करती है। फाइनेंशियल एडवाइजरी ये करती हुई नजर आती है, वहां से पैसा आता है। कॉर्पोरेट एडवाइजर ये करती हुई नजर आती है, वहां से कंपनी का पैसा आता है। अदर एडवाइजरिंग और यहाँ पर अच्छा खासा कंपनी का इस तरीके से पैसा आता हुआ दिखाई देता है। सब डिवीजन ऑफ बोनस, यहाँ पर कंपनी ने बोनस भी दिया है। ओके, यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी का आई थिंक स्प्लिट भी कंपनी ने दिया है, इस चीज को आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप चाहो तो इनकी एक बार वेबसाइट पर विजिट कर लीजिए तो आपके लिए और अच्छा रहेगा, आपको एक व्यू मिल जाएगा कि कंपनी एग्जैक्टली क्या क्या सर्विस दे रही है, कंपनी यहाँ पर क्या काम करती हुई नजर आ रही है, क्या हमें यहाँ पर शेयर को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, उसी चीज से रिलेटेड यहाँ पर आपको पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले माइक्रो कैप है, तो रिस्क भरा हुआ शेयर है और ऐसे ही अगर रिस्क होगी तो पैसा भी बनेगा, रिस्क होगी तो पैसा जाएगा भी, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। 44 का पी है, इंडस्ट्री का पी 18 का है, महंगा नजर आएगा, बट पी के बेस पे कभी काम नहीं करना। बुक वैल्यू देखिए 1.06, तो इससे ज्यादा की तो बुक वैल्यू है। इंट्रेंसिक वैल्यू 1.23, इससे ज्यादा की इंट्रेंसिक वैल्यू है, ठीक है। और 1.49 52 वीक हाई है। यहाँ पर देखिए कंपनी की कोई प्लेजिंग नहीं है। डेट की बात करें 24% का कंपनी के ऊपर यहाँ पर डेट है, ठीक है। यहाँ पर आप देखोगे कंपनी के ऊपर और चीजें, तो यहाँ देखिए कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है, जहां पर 42 लाख रुपए की सेल्स थी मार्च 2020 में, वो बढ़ते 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 सोलह लाख बासठ हजार करोड़ की सेल में बदल गई है। तो यहाँ पर देखिए सोलह लाख बासठ लाख, सोलह करोड़ बासठ लाख की सेल हो गई है, तो अच्छा, अच्छी सेल है। एज वेल एज यहाँ पर देखिए जो नेगेटिव ऑपरेटिंग प्रॉफिट था वो 89 लाख रुपीस का ऑपरेटिंग प्रॉफिट, मार्जिन यहाँ देखिए 5.35% का margin, as well as net profit देखिए, ठीक है, अदर इनकम की वजह से नेट प्रॉफिट 4.55 करोड़ रुपीस का यहाँ पर क्या है, आ, नेट प्रॉफिट होता हुआ देखिए नजर आ रहा है। ईपीएस बढ़ रहा है, ईपीएस बढ़ रहा है, नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, एज वेल एज मार्जिन बढ़ रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा है और ईयरली क्वार्टरली और पिछले 12 क्वार्टर का हाईएस्ट एवर दिखाई देता है। यहाँ देखिए सेल्स, सेल्स कंपनी की जहां पर 29 लाख की सेल्स, सेल्स थी वो यहाँ पर 48 करोड़ की सेल में बदल गई है। यहाँ देखिए नेट प्रॉफिट जो छह लाख रुपए का था वो एक करोड़ अट्ठाईस लाख का यहाँ पर प्रॉफिट होता हुआ नजर आ रहा है। तो कंपनी क्या परफॉर्म कर रही है? डेफिनेटली कंपनी परफॉर्म कर रही है। बट यहाँ पर आप देखेंगे तो शेयर प्राइस कभी यहाँ पर आ, 2012 में हाईएस्ट एवर पे था, ठीक है, और अभी यहाँ पर आप देखोगे शेयर प्राइस तो शेयर प्राइस यहाँ पर 2018 के कम, सॉरी 2012 के कंपैरिजन में आप चेक करोगे तो 2012 के कंपैरिजन में यहाँ पर आप देख लीजिए जहां पर घाटे उनतीस लाख का था वो 48 करोड़ हो गया है, ठीक है, 6 लाख का प्रॉफिट 1.28, बट शेयर प्राइस नीचे है और यहाँ पर प्रॉफिट नेट इनकम वगैरह सब ऊपर गई है। रिजर्व्स है कंपनी के पास, ओके, बोरोइंग है, बट बोरोइंग याद चिंता मत करिएगा क्योंकि कंपनी का काम उस तरीके का है, इस चीज को याद रखिएगा। ओके, इन्वेस्टमेंट कंपनी का 11 करोड़ रुपए का है। कैश की बात करें 1.23 का कैश भी पड़ा हुआ है।
ओके, नेगेटिव कैश फ्लो है, इस चीज को हमें देखना है, नेगेटिव अच्छा नहीं माना जाता। और यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग 5.44 है, तो प्रमोटर्स के पास एज इट इज शेयर बने हुए हैं, बट ना के बराबर शेयर है। पब्लिक के पास 94% के शेयर है, पर उनमें से बहुत सारे बड़े बड़े लोगों ने, ठीक है, यहाँ पर देखिए 40, 50, 60, ओके, लगभग लगभग सेवेंटी, 70% के शेयर तो इन्होंने ले रखे, तो मार्केट में केवल और केवल थोड़े से ही शेयर यहाँ पर बाकी है, ज़्यादा शेयर यहाँ पर है नहीं, ठीक है। और छोटी सी कंपनी है, कोई भी इस कंपनी को हिला सकता है, ठीक है। अड़सठ रुपए के पे इन्होंने बेचे, ठीक है, इतने वन पॉइंट थ्री सिक्स पे इन्होंने यहाँ पर परचेज करे इक्कीस फरवरी को अक्षय यहाँ पर राजद्वार ओसवाल ने। तो यहाँ पर ये सब चीजें आपको यहाँ पर देखनी है। तो यहाँ पर कंपनी अच्छी नजर आती है फाइनेंशियली। चार्ट से related बातें करूंगा, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट करिएगा, लाइक करिएगा, COMMENT करिएगा, सीखिएगा और सीखने के तरीके बता रखे हैं। वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, पुरानी इतनी सारी वीडियोस है, जाके देखिए कि कैसे हम मैं यहाँ पर बनाता हूँ वीडियो और शेयर भागते हुए नजर आते हैं। एज वेल एज इन नंबरों पे कांटेक्ट करें, बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर कोर्स करें, सीखे। ओके, पर्सनली बहुत सारी चीज़ें होती है जो वीडियो में नहीं बताई जाती, यहाँ पर बताऊंगा मैं आपको। WhatsApp group का हिस्सा बने और यहाँ पर हमारे रिसर्च स्टॉक्स के यहाँ पर आप पैसा लगा के पैसा कमा सकते हैं, बट अपनी फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लेके। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप देखिए शेयर अच्छा खासा भागता हुआ नजर आया पूरा का पूरा। सबसे पहले ये बात डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ अगेन कि यहाँ पर बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। और यहाँ पर ये जो स्टॉक्स है ये ऑपरेटर ड्रिवन स्टॉक्स है। यहाँ देखिए जब भागेगा तो अच्छा खासा रिटर्न देगा, जब गिरेगा तो वही रिटर्न आपसे छीन भी लेगा। तो या इस चीज को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है, रिस्क आपकी है क्योंकि प्रॉफिट भी आपका ही रहेगा। तो यहाँ पर आप देखिए शेयर अच्छा है, बिल्कुल अच्छा यहाँ पर नजर आता है फंडली बेसिस, FUNDAMENTAL बेसिस पे। शेयर की बात करें तो शेयर यहाँ पर एक रेंज में यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है, ना ही ज्यादा भागता है ना ही ज्यादा गिरता है। यहाँ से अगर अगर आप लेना चाहते हैं ले लीजिए, बट यहाँ पर अगर लोअर सर्किट लगे निकलने का मौका नहीं मिलेगा, शेयर फिर दोबारा सत्तर पैसे तक आ सकता है। सत्तर पैसे का मतलब है कि यहाँ पर कितना आ गया, तो आपके पैसे यहाँ पर आप देखिए तीस परसेंट इकतीस परसेंट नीचे आ गए, ठीक है। और यहाँ से जैसे ही निकला तो मुझे नजर आता है कि यहाँ से जैसे ही अगर ये शेयर निकलता है तो आपके ये जो रिटर्न है ना फिफ्टी परसेंट के ये, और हमने यहाँ पर कुछ अभी देखा था कि दो हज़ार बारह में, ठीक है, इसका हाईएस्ट एवर ये शेयर पहुंचा था और हाईएस्ट एवर पहुंचा था उस टाइम अर्निंग कुछ भी नहीं थी, बट अभी की अर्निंग की अगर हम बात करें और उसके हिसाब से अगर मैं यहाँ पर देखूं तो आपको यहाँ पर सॉरी उसके यहाँ हिसाब से अगर मैं यहाँ पर आपको कैलकुलेट करके दिखाऊं तो आपको पता चलेगा कि शेयर में लगभग पंद्रह सौ परसेंट के रिटर्न देने की पूरी काबिलियत है और जा भी सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है कि यहाँ पर शेयर ना जाए, ठीक है। बट यहाँ पर सब चीज़ आपको देखनी है और उसके बाद डिसाइड करना है, किसी के कहने पर नहीं लेना, किसी के कहने पर यहाँ पर बेचना भी नहीं है, ठीक है। अपनी स्टडी करनी है, अपने दिमाग को यहाँ पर आपको यूज करना है और जितना दिमाग को यूज करोगे, ठीक है, रिस्क स्टॉक मार्केट है तो रिस्क रहेगा ही, बट पैसा भी आपका ही बनता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तेरह रुपए तक भी ये शेयर चौदह रुपए तक भी जा सकता है, शायद पचास रुपए तक भी चले जाए तो बड़ी बात नहीं रहेगी, क्योंकि FUNDAMENTAL ट्रिमेंडसली चेंज होते हुए नजर आ रही है, ठीक है। बट यहाँ पर याद रखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट नेगेटिव है और नेट प्रॉफिट की वजह से ही चीज़ें ऊपर गई है, इस चीज़ को भी याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर चीज़ें अगर सुधर जाए ऑपरेटिंग प्रॉफिट में तो शायद अच्छा होता हुआ नजर आए, जो कि मुझे नजर आता है कि यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट सुधरता हुआ नजर आ सकता है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट करिए। So thank you so much, God bless.